हर दिन कुछ नया बताऊंगा। आज मैं डिस्प्ले वाल के बारे में बताऊंगा, डिस्प्ले वाल के कितने फ़ायदे हैं, कैसे कैसे उसके फ़ायदे हैं। डिस्प्ले वाल सबसे आसान चीज़ है अभी के टाइम में है। उसके बाद किसी को प्लान दिखाने अगर हम जाते हैं तो ज़्यादा कुछ ना बताएं, सिंपल सा प्लान आपको बताना है कि दुकान बदलने से इतने फ़ायदे होते हैं, आपको अगर ये फ़ायदे चाहिए तो लो। अगर कोई बोले मुझे पैसा कमाना है तो उनको बोलो पैसा कमाना है तो थोड़ी सी इसकी जानकारी ले लो। जानकारी में क्या जानकारी ले लो कि कौन सा प्रोडक्ट का क्या काम है। कोई भी प्रोडक्ट अपने पास है तो प्रोडक्ट क्या काम करता है, न्यूट्रिशन में जो प्रोडक्ट वो काम कैसे करता है, पीवी कैसे मिलते हैं, इनकम कैसे आती है, टीम कैसे बनती है, ये सब जानकारी थोड़ा सा ले लोगे तो आप इस काम में पैसा कमा सकते हो। और नहीं तो पहले से तो आप वही काम कर ही रहे थे, कहीं ना कहीं से राशन ला के खाते थे, लोगों को बताते थे और साबुन से नहाते थे, कपड़ा पहनते, मतलब पहले भी आप वो काम करते थे, लेकिन आपने थोड़ा बदलाव कर दिया है तो थोड़ा सीखने पर फोकस कर लीजिए। यदि सीखना शुरू कर देंगे तो आपकी नॉलेज बढ़ेगी तो आपके पैसे बढ़ जाएंगे। और नॉलेज ही आज के ज़माने में पैसा है। यहाँ पे इंसान की कद नहीं देखा जाता, जो इंसान होता है ना, इंसान का कद नहीं उसका पद देखा जाता है, उसके पद के हिसाब से उसकी वैल्यू होती है, ठीक है ना। शरीर मैटर नहीं करता कि हम कितने बड़े कितने लंबे हैं, नॉलेज मैटर करता है हमारे पास नॉलेज कितनी है, जानकारियाँ कितनी इस फील्ड की है, वो हमारा यहाँ पे मैटर करता है। तो चलिए आपको बताते हैं क्या बताना है। किसी के पास भी जाना है तो क्या बताना है। सबसे पहले बोलना है कि देखो जी, एक बाजार है जहाँ से आपके घर में सामान आता है। ये बाजार में दो दुकान है, एक दुकान इधर है और एक दुकान इधर है। ये जो बाजार है ये बीच में है, इस बात को समझाना उसको। ये बाजार कहाँ है? बीच में, बीच में बाजार है और इस बाजार में दो तरह की दुकानें हैं, ये आपको बताना है। क्लियर? अब इस दुकान से ये है क्या, वंडर वर्ल्ड क्विक, ये वंडर वर्ल्ड क्विक है जो सरकारी दुकान है, और इधर आपकी जो दुकान है किराना, ये किराना स्टोर है, दोनों दुकान है, ठीक है। तो अगर आप इस दुकान से सामान लेते हैं तो पहला फायदा आपको ये मिलता है, सामान 100% शुद्ध मिलता है। शुद्ध क्यों मिलता है? क्योंकि यह सिस्टम सीधा कंपनी से सीधा कस्टमर के पास है, डायरेक्ट है, कंपनी से कस्टमर डायरेक्ट है, इसलिए सामान यहाँ पर लगभग शुद्ध मिलता है, अच्छा मिलता है। क्या बाजार में मिलता है? तो नहीं। आपको करना यह है, अपनी बात को बताना है और बाजार में क्या मिलता है ये पूछना है। आप ये नहीं बोलना कि बाजार में नहीं मिलता। कई जगह जब देखो समय कम है तो वहाँ आप भी बोल सकते हैं कि देखो जी यहाँ फ़ायदा मिलता है जो बाजार में नहीं मिलता, अपने तरफ से आप बोल सकते हैं। लेकिन अगर समय सामने वाले के पास है तो ज़्यादातर उससे पूछो क्या फ़ायदा मिलता है। अगर वो बोले नहीं मिलता तो यहाँ पे कट मार दो, ठीक है ना। उसके बाद दूसरा फ़ायदा क्या है, आपके नाम से पक्का बिल मिलता है, पक्का बिल।
क्या बाजार में मिलता है पक्का बिल? नहीं। आपको बोलना है यहाँ पे आपको दूसरा फायदा है, आपके नाम से पक्का बिल जीएसटी वाला मिलता है, क्या बाजार में मिलता है? नहीं। अच्छा, यहाँ पर कई लोग ये भी बोल सकते हैं कि मुझे पक्के बिल से क्या फ़ायदा, मुझे पक्के बिल का क्या मतलब है, मुझे तो सामान चाहिए, बिल से कोई मतलब नहीं है मुझे, ऐसा लोग बोलते हैं। तो वहाँ पर आप उनको बोल सकते हैं कि एक बात बताइए मुझे, जब आपको फ़ोन का बिल ना मिले, आपके एसी का, कूलर का, टीवी का बिल ना मिले, मोबाइल का, तो क्या आपको विश्वास होगा कि वो सामान नवा है, वो सामान ओरिजिनल है? इस बात की गारंटी होगी? यानी सामने वाला आपसे सवाल करता है, उसके सवाल को सवाल बना दो और जवाब वही देगा। क्लियर? तो आप उनसे बोलिए कि अगर आप कोई अपने घर में सामान लाते, फ़ोन जैसे हो गया, मोबाइल हो गया, अपना कंप्यूटर हो गया, एलसीडी हो गया, इन्वर्टर हो गया, उसका अगर बिल ना मिले तो क्या गारंटी है कि ये चीज़ सामान जो है आपके नई है, ओरिजिनल है, गारंटेड है? नहीं ना, तो वो वहीं पे चुप हो जाएगा। तो भाई साहब अगर आपको बिल मिलता है तो मतलब क्या है, सामान ठीक है, बढ़िया है, ओरिजिनल है, शुद्ध है। तीसरा नंबर फायदा, आपको उनसे बोलना है दोस्तों 10% से लेकर 20% सामान में छूट मिलता है, उनको छूट बोलना है, डिस्काउंट मिलता है। जैसे बाजार में जो सामान आप 100 रुपये का लेते हो, यहाँ पर आप ये बोल सकते हैं कि बाजार में बहुत सारा सामान ऐसा है जो 100 रुपये MRP है तो 100 का ही मिलता है। देखो जी, बताने का तरीका आपका भी हो सकता है, हमारा भी, लेकिन अलग होगा। आप भी यही चीज़ बताते हो, हम भी बताते हैं, लेकिन आप बताते अलग तरीके से हो, शब्द का इस्तेमाल अलग तरीके से करते हो, हम जो शब्द का इस्तेमाल करते हो थोड़ा अलग तरीके से करते हैं, सामने वाले के भेजा में दिमाग में घुस जाती बातें। कहना है कि यहाँ पे कई सारा सामान बाजार में ऐसा है जो 100 रुपये MRP है तो 100 का ही मिलता है, ऐसा बोलना है। क्लियर? तो उसके बाद अगर वो सामान आप इस दुकान से लेते हो तो वो सामान आपको 80 रुपये से लेकर के 90 रुपये तक में आपके नाम से जीएसटी बिल के साथ मिलेगा। जो बाजार जो मान लो कोई सामान जो बाजार में 100 का मिला, लेकिन वही सामान हमारे यहाँ क्या है 80, 85, 90 रुपये तक में मिल जाता है, वो भी आपके नाम से जीएसटी बिल के साथ मिलता है। तो आपका नुकसान हुआ कि फ़ायदा हुआ, ये बात आपको ज़रूर पूछनी है सामने वाले से कि आपका नुकसान हुआ कि फ़ायदा हुआ। ठीक है, आगे चलते हैं। बाजार में इतना डिस्काउंट नहीं है। नंबर 4, इस दुकान से सामान खरीदोगे 2% से लेकर 22% पैसा, जिसको हम परफॉर्मेंस बोनस बोलते हैं, 2 से 22% पैसा आपके अकाउंट में सिर्फ राशन लाकर खाने से, कपड़े खरीद कर पहनने से वापसी आएगा, जिसको परफॉर्मेंस बोनस बोलते हैं, पीवी बोलते हैं, परफॉर्मेंस बोनस। तो आपको क्या करना, उनको ज़रूर बता देना है कि 2 से 22% पैसा आपके खरीदारी करने से आपके अकाउंट में वापस भी आएगा। क्या बाजार से कोई पैसा वापस आया? तो वो बोलेंगे नहीं। अच्छा, आने की कोई संभावना है? वो बोलेंगे नहीं। तो आपको क्या करना, पूछते रहना है। क्लियर? बताना, अपने वाला को बताना है, उनका वाला पूछना, बाजार वाला। तो यहाँ पर कोई पैसा नहीं आया। अब उनको बताना, देखो जी सामान आपने 100 का लिया, मान लो कोई भी सामान 100 का लिया आपका तो 100 में मिला, लेकिन आपने एक दुकान बदल दिया तो 80-90 रुपया मिल गया। अब इसमें से 5 रुपया हमारे अकाउंट में वापसी आ गया, परफॉर्मेंस बोनस। अब जो सामान 100 का था वो दुकान बदलने से कितने का पड़ गया जी, पूछना है कि हमने एक दुकान बदला तो 100 का सामान कितने पड़ा, 75 रुपये का पड़ गया। अब ये 75 रुपये का सामान पड़ा तो 100 रुपये में बचत कितना हुआ आपका, ये पूछना है। 100 में कितना बचा तो वो बोलेंगे 25, लिख देना, लिख कर तब पूछना है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। बोलना 100 का सामान था, इस तरह से यहाँ 75 का पड़ा तो 100 रुपया में बचत कितना हुआ, ये 25 रुपया लिख देना, फिर बोलना है कि कितना बचा, वो बोलेंगे 25, तो आपको बोलना है 25 रुपया कम है क्या, अगर 25 रुपया आपका बच रहा है तो बचना चाहिए कि नहीं बचना चाहिए, तो बोलेंगे नहीं बचना चाहिए। क्लियर? <clears throat> क्या ऐसा बाजार में है? तो नहीं है। नंबर 5, सभी सामान आपको एक रेट पर मिलेगा, एक रेट। और ऑनलाइन जो सुविधा है ना वो बिल्कुल फ्री है, होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री है, होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री है। 500 से ऊपर का अगर सामान का ऑर्डर करते हैं तो डिलीवरी चार्ज नहीं लगता है, होम डिलीवरी फ्री हो जाती है। अभी मैं आपको डिस्प्ले वाल के बारे में बताऊंगा। डिस्प्ले वाल पे इस समय बहुत तेज़ी से काम चल रहा है। डिस्प्ले वाल को छोटा पीयूसी सेंटर बना दिया गया है। अभी मैं आपको बताता हूँ, इसके बाद बताता हूँ। लेकिन किसी को कोई प्लान बताना तो यही बताना शुरू में, उसको ज़्यादा मार्केटिंग प्लान नहीं बताना, रिटेलर होलसेलर कंटेनर नहीं बताना। अगर वो बोल दे कि मेरा पैसा मुझे देती है तो बोल दो भैया आपका पैसा आपको देती है तो किराने वाले ने आपको कितना पैसा दिया, उनसे पूछ लेना किराने वाले ने आपका पैसा आपको कितना दिया। अगर यहाँ पे वो सवाल करे मेरा पैसा मुझे देती है तो आपका पैसा किराने वाले ने कितना वापस किया आज तक? नहीं किया। अगर यहाँ मिल रहा तो लेना चाहिए कि छोड़ना चाहिए? सवाल का जवाब आपके पास होगा तो सब जुड़ेंगे आपके साथ, सब आएंगे। क्लियर? और ज़्यादा कोई खिचपिच करे तो आपको मार्केटिंग प्लान बता देनी है, वहाँ पे क्लियर हो जाता है कि मिलावट कहाँ होती है और डुप्लीकेट और डबल रेट कैसे होता है, वो सब मार्केट प्लान से क्लियर हो जाता है। ठीक है, बाकी ये आप बताओगे तो जल्दी में काम निपट जाएगा, जल्दी में आप आगे बढ़ जाओगे इसको बता के 6 फायदे। तो ये पूछना कि बाजार में क्या ऑनलाइन होम डिलीवरी सुविधा फ्री है? नहीं है। उसके बाद नंबर 6 नंबर पे बोलना है अगर आप लगातार सामान 6 महीना लेते हो तो 1 महीना राशन आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा। क्या बाजार में आज तक कोई सामान फ्री मिला? पूछना है क्या सामान फ्री मिला? नहीं मिला। तो दोस्तों यहाँ पे 7वां नंबर फायदा मैं डाल देता हूँ, 7 नंबर। यहाँ पर आपको घूमने फिरने का मौका भी मिलता है, घूमने का, ठीक है, यहाँ पर घूमने का भी मौका मिलता है। घूमने का जैसे आपको कसौली घूमने का मौका मिलेगा, इसके बाद में आपको जम्मू कश्मीर के आगे वहाँ पर घूमना के मिले, जैसे क्या बोलते हैं, हाँ, कसौली घूमने का, कश्मीर घूमने का, फिर उदयपुर घूमने का मौका, नैनीताल घूमने का मौका, गोवा घूमने का मौका, ऐसे जगह जगह पर कंपनी टूर देती है, हम लोग को घूमने का मौका भी देती है। इसमें क्या ऐसा बाजार में है कि आपको घूमने का मौका भी मिले कंपनी की तरफ से? नहीं है, बाजार में ऐसा नहीं है। इसके बाद 8वां नंबर पे लिख दो, यहाँ पर रॉयल्टी बोनस मिलता है, रॉयल्टी इनकम मिलती है। रॉयल्टी एक ऐसी इनकम होती है जो ज़िंदगी के साथ मिलती है, ज़िंदगी के बाद मिलती है। लेकिन रॉयल्टी इनकम तब मिलेगी जब आप इस सिस्टम को फॉलो करेंगे और थोड़ी सी जानकारी लेना शुरू करेंगे तो रॉयल्टी इनकम यहाँ पर मिलती है, लोगों को मिल रही, लोग ले भी रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आपको बोलना है बाजार में क्या सुविधा है, नहीं है। तो आपको बताना है भाई साहब बाजार में यहाँ पर देखो 8 तरह का आपका नुकसान हुआ, बाज़ार में आपको ना सामान शुद्ध मिलता है, ना आपको कोई पक्का बिल देता है आपके नाम से, ना कोई डिस्काउंट रेट मिलता है, ना कोई पैसा वापसी आता है बाज़ार से, ना हमें होम डिलीवरी सुविधा है कोई होम डिलीवरी फ्री की, और ना 6 महीना में 1 महीना हमको फ्री मिलता है। यहाँ तो RCM में 1 साल में 2 बार सामान फ्री भी मिलता है, बाज़ार में ऐसा नहीं मिलता है। यहाँ पर घूमने फिरने का भी मौका मिलता है और इसके बाद रॉयल्टी जैसा इनकम मिलता है। क्या बाज़ार में सारी सुविधाएं हैं, ये सारी चीज़ें हैं? अगर नहीं है तो बताओ, ये दुकान बदलना चाहिए कि नहीं बदलना चाहिए? जहाँ से आपको नुकसान हो रहा है वहाँ से सामान लेना चाहिए या जहाँ से आपको फ़ायदा हो रहा है सामान वहाँ से लेना चाहिए? सामने वाले से तुरंत बोलो, फ़ायदा जहाँ से है सामान वहाँ से लेना चाहिए या जहाँ से आपका नुकसान हो रहा है सामान वहाँ से लेना चाहिए। यदि बोलता नहीं जहाँ से मुझे फ़ायदा हो रहा सामान वहाँ से लेना चाहिए, तो आप उनको बता सकते हैं, देखो जी यहाँ पर आपका कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगता है, कोई फालतू पैसा नहीं लगता है, सिर्फ एक दुकान बदलना होता है। क्लियर? और उसके बाद आप सिस्टम में आ जाते हो। ये जो फ़ायदा हमने जो फ़ायदा बताए हैं ये फ़ायदा ले सकते हो। कार्ड बनवाने का कोई पैसा नहीं लगता है, इसमें किसी भी तरह कोई एक्स्ट्रा पैसा, सामान अपनी मर्जी से लेना है, कार्ड अपने मर्जी से बनवाना है, आप अपने काम के साथ इस काम को कर सकते हो। आप लोगों का भला करके पैसे कमा सकते हो, लोगों के पैसों को बचाकर पैसे कमा सकते हो, लोगों को सपोर्ट करके पैसे कमा सकते हो। अगर आपको ये बताने नहीं आता है और आप किसी को बताने नहीं जाते हो तो आप बड़ी टीम नहीं बना पाओगे, बड़े लेवल पे नहीं जा पाओगे, बड़ी इनकम नहीं कमा पाओगे, टाइम फ्रीडम नहीं आ पाओगे, समय की सिक्योरिटी जो आपके पास होनी चाहिए नहीं हो पाएगी। तो इसलिए आपको खुद जाना होगा, लोगों को बताना होगा, सपोर्ट करना होगा, उनकी मदद करनी होगी, उनके साथ में खड़े रहना होगा, उनको विश्वास दिलाना होगा कि मैं आपके साथ में हूँ। आज मेरे साथ में बहुत सारी आईडी लगी है, ऑनलाइन मेरे साथ बहुत सारी आईडी लगी है, वो दूर दूर से मेरे साथ अमित कुमार जी हैं बिहार से, जिन्होंने आईडी लगवाया है मेरे साथ में, वो भी इस समय इस सिस्टम में है। उसके बाद मेरे पास में और भी कई लोग हैं जो ऑनलाइन आईडी लगा करके सिस्टम का फ़ायदा ले रहे हैं। तो ब्रजवती जी हैं मध्य प्रदेश से, ये भी हमारे साथ हैं। खुर्शीद जी हैं, ये भी हमारे साथ ऑनलाइन आईडी लगाए हैं। तो अभी इस समय क्या है कि कई लोग हैं जो ऑनलाइन आईडी लगाकर मेरे साथ काम कर रहे हैं और अच्छे से सीख रहे हैं। कई बार लोग बोलते हैं ना कि मेरा अपलाइन नहीं है तो मैं कैसे बिजनेस करूंगा। दोस्त मैं आपको बता दूं, जो हमें जन्म देता है, जो हमें पढ़ाता है ना, उसके साथ हम काम कभी नहीं कर पाते हैं। हमें उससे दूर जाकर ही काम करना पड़ता है, उस गांव को छोड़ करके ही काम करना पड़ता है, कोई भी बिजनेस करना चाहे तो। इसमें मैटर नहीं रखता है कि आपके पिताजी आपके साथ हैं कि नहीं, आपका जो गुरु जो आपको पढ़ाया है स्कूल में वो आपके साथ है कि नहीं है। लेकिन जो चीज़ उन्होंने बताया है, जो पिताजी ने बताया है, जो आपके गुरु ने आपको बताया है, अगर उसको आप फॉलो करते हैं, उस पर काम करते हैं, तो आप जहां भी रहें इंडिया में, इस धरती पर किसी कोने में रहेंगे, वहां आप हर काम को कर सकते हैं। बस आपके पास जानकारी होनी चाहिए कि मुझे करना क्या है और कैसे करना है। जब आपको ये पता चल जाए कि क्या करना है और कैसे करना है तो आप किसी भी काम को कर सकते हैं। पता होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए आपके पास में, ठीक है ना।